Namaskar doston, आप देख रहे हैं krishnatales. सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल और हिट कीजिए बेल आइकॉन, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आइए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि balamkheera का काढ़ा कैसे बनाएं। ये जो चार balamkheera आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं, ये मैंने पेड़ पर चढ़ने वाले व्यक्ति से तोड़वाए हैं। इनमें से मैं दो खीरा चूर्ण बनाने के लिए अलग रख लेता हूँ तथा ये बचे हुए दो खीरा से काढ़ा बनाऊंगा। अब मैं ये बताता हूँ कि इनको कैसे काटना है। इनको तेज़ धार वाले चाकू से पहले आगे से इस प्रकार काटना है और फिर पीछे से काट कर निकाल देना है। फिर इसके बीच से लंबाई में दो भाग कर लेना है। मैंने इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। जब तक मैं इन्हें काट रहा हूँ तब तक ये भी बताता चलूँ, इन ताज़े कटे फलों को नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये फल जहरीला होता है। इन्हें खाने योग्य बनाने के लिए सुखाना, उबालना तथा रोस्ट करना पड़ता है। मेरे ये दोनों खीरा कट चुके हैं। अब मुझे इनको भगोने में डालकर उबालना है। अब प्रश्न उठता है कि पानी कितना मिलाएं। तो दोस्तों, पानी मिलाने के दो तरीके हैं। पहला ये कि मुझे ये मालूम है कि ये दोनों खीरों का वज़न लगभग एक किलो है, तो इसमें हमें दो गुना पानी, दो किलो यानी कि दो लीटर पानी मिलाना है। दूसरा तरीका यह है कि एक गिलास से नाप करके टुकड़ों को इस प्रकार भगोने में डालना है। देखिए, यह एक गिलास भरकर डाल दिया, फिर दूसरा गिलास भरा और अब तीसरा गिलास भी पूरा भर गया है। अब मुझे तीन गिलास की जगह पर इसका डबल यानी कि छः गिलास पानी डालना है, जो कि मैंने एक एक गिलास गिन कर के छः गिलास पानी डाल दिया है। अब भगोने को तेज़ आंच पर उबालने के लिए रख दिया। लगभग 15 से 20 मिनट के बाद देखा कि पानी का रंग कत्थई हो गया है। अब इसको लगभग तब तक गर्म करेंगे जब तक कि पानी आधा न रह जाए। देखिए, अब पानी आधा रह गया है। इसको ठंडा करके एक बोतल में इस प्रकार छान लेते हैं। इसका छानना ज़रूरी है क्योंकि इसमें balamkheera के छोटे-छोटे बीज अलग निकल आते हैं। तो लीजिए, यह मेरा balamkheera का काढ़ा बनकर तैयार हो गया है।
इसे लगभग आधा कप सुबह, दोपहर और शाम को दिन में तीन बार पीने से लगभग 10 से 15 दिन में किडनी की पथरी टूटकर पेशाब के रास्ते से बाहर निकल जाती है। यह काढ़ा किडनी के पथरी के लिए रामबाण इलाज है। इससे पित्ताशय गाल ब्लैडर की पथरी नहीं निकलती है। इसके लिए गाल ब्लैडर का ऑपरेशन ही करवाना पड़ता है। अब मैं आपको balamkheera का चूर्ण बनाना बताता हूँ। जो ये दो balamkheera हमने चूर्ण के लिए रखे थे, इनको हमने छोटे छोटे टुकड़े काट करके धूप में सुखाने के लिए रख दिया है। पहला दिन देखिए, ये सूख करके ऐसे हो गए हैं, इनका रंग बदल रहा है। दूसरे दिन का देखिए, इनका रंग और भी गाढ़ा हो गया है और साइज़ भी बदल रहा है। तीसरे दिन देखिए, अब इनका रंग कत्थई कलर में पूरा परिवर्तित हो गया है और सूख करके टेढ़े हो गए हैं। अभी भी ये इस तरह के नहीं हुए हैं कि इनको कूटा जा सके, इसलिए हम एक दिन और इनको धूप में रखते हैं। चौथे दिन के लिए हमने इनको धूप में रखा है। अब चौथे दिन का बाद देखा है कि इनका कलर और साइज़ बदल करके ऐसा हो गया है। अब ये कूटने लायक हो गए हैं। अब इनको हम ईमान दस्ता या खरल में रख कर के कूटते हैं, कूट करके चूर्ण बनाते हैं। जिनके पास ईमान दस्ता या खरल नहीं है, वो लोग ग्राइंडर मिक्सर का प्रयोग कर सकते हैं। ग्राइंडर मिक्सर से पीसने के बाद इसको हमने देखा है कि चूर्ण बन गया है, तो इसको फिर हम छान लेते हैं। छानने के बाद जो छानन बचता है, चोकर बचता है, इसको हम रख देते हैं, फेंकेंगे नहीं क्योंकि ये भी उपयोगी है, इससे हम चाय बना करके पी सकते हैं। अब ये जो हमारा छना हुआ चूर्ण है, इसमें हम दो चम्मच काला नमक और मिलाते हैं। मिलाने के बाद ये हमारा चूर्ण तैयार हो गया है। अब इसको हम नमी से बचाने के लिए एक सूखी कांच की शीशी में रख देते हैं। अब हम बताते हैं कि इसको हमें कैसे खाना है। तो इसके लिए एक फुल चम्मच गुनगुने पानी के साथ सुबह, दोपहर और शाम दिन में तीन बार लेना है। तो इस तरह से लेने से पेट के पाचन संबंधी सभी विकार दूर होते हैं, जैसे कब्जियत, अफरा, पेट दर्द, दमा, बुखार, आंत की सूजन, आंत में कीड़े, खट्टी डकारें आना इत्यादि जो पाचन संबंधी विकार है वो सारे दूर होते हैं। पथरी के लिए भी हम गुर्दे की पथरी, किडनी की पथरी के लिए भी हम इस चूर्ण का प्रयोग करते हैं और खाने का तरीका वही है। याद रखें कि यह किडनी गुर्दे की पथरी के लिए ही रामबाण इलाज है।
पित्ताशय या गाल ब्लैडर की पथरी इससे नहीं निकलती है। इसके लिए पित्ताशय का ऑपरेशन करके उसको बाहर निकालना पड़ता है। तो आशा करते हैं कि अब आप लोग काढ़ा बनाना और चूर्ण बनाना सीख गए हैं। तो जब कभी आपको balamkheera पेड़ पर लगा हुआ मिले, उसको तोड़ ले, तोड़ करके balamkheera का काढ़ा और चूर्ण बना करके इसको प्रयोग करें। Thank you, धन्यवाद।